नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आज के हुए प्रश्न पत्र गणित का प्रश्न पत्र हल करेंगे। दोस्तों, यह U P DElEd second semester का गणित का प्रश्न पत्र है जो छः नवंबर को हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पे क्लिक कर दे, साथ ही साथ कितने नंबर आपके बन रहे हैं वह आप कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों, जो प्रश्न पूछे गए हैं वो मेरी लास्ट वीडियो जो थी उससे बहुत ज़्यादा प्रश्न इसमें आए हैं। तो पहला प्रश्न देखते हैं जिसमें कह रहा है एक त्रिभुज की भुजाएँ तीन, पाँच और आठ सेंटीमीटर है तो त्रिभुज होगा। तो दोस्तों, त्रिभुज का एक नियम होता है कि यह जो दोनों या फिर कोई भी दो भुजा जोड़े तो वह तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तीन और पाँच को जोड़ने पे आठ के बराबर आ जा रहा है, तो वह पॉसिबल नहीं होगा, तो त्रिभुज संभव नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं में से प्राकृतिक संख्या है। तो दोस्तों, जो प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं वह एक, दो, तीन, चार होती हैं, तो आपका जो पहला ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी परिमेय संख्या नहीं है। तो दोस्तों, जो पाई होता है वह परिमेय संख्या नहीं होता है, क्योंकि इसकी इसकी वैल्यू होती है तीन दशमलव एक चार और इसके बाद भी आती रहती है, जिसको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, इसलिए यह परिमेय संख्या ना होकर अपरिमेय संख्या होती है। इसके अलावा बाईस बटे सात जो है वह पी बटे क्यू के रूप में लिखा हुआ है, इसलिए वह परिमेय संख्या होगा। और अब बाकी जो दो ऑप्शन है वह भी गलत हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सर्वसमिका है। तो दोस्तों, सर्वसमिका वह होता है जिसका जो बाईं तरफ है वह दाईं तरफ के बराबर हो तो वह सर्वसमिका कहलाता है। तो इसको हल करेंगे तो टू एक्स प्लस टू बराबर टू एक्स प्लस टू आ जाएगा, यानी यह सर्वसमिका ऑप्शन टू वाला है। अगला प्रश्न है, थ्री एक्स की थ्री की घात एक्स प्लस टू बराबर एट्टी वन दिया है, तो एक्स का मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों, आपको एट्टी वन को ब्रेक करना होगा तीन की घात में, तो तीन की घात चार बराबर एट्टी वन होता है और बाईं तरफ हमारा तीन की घात एक्स प्लस दो ही रहेगा और दोनों तरफ घात जब बर, आधार जब बराबर हैं तो घातें बराबर हो जाती हैं, तो एक्स प्लस दो बराबर चार हो जाएगा, जिसको हल करेंगे तो एक्स बराबर दो आ जाएगा, तो हमारा उत्तर ऑप्शन ए दो हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जो है आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में से। पहला प्रश्न है, आपको इसको हल करना है यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो आप इसको हल करेंगे, जो लास्ट टर्म है इसका फैक्टर कीजिए कि मिडिल टर्म आ जाए। तो छः का फैक्टर होता है दो, होता है एक, दो, तीन और स्वयं छः, तो छः के में छः होता है, यानी सात की जगह हम छः प्लस एक भी लिख सकते हैं। तो यहाँ हो जाएगा दोस्तों x square minus six plus one बाहर एक्स प्लस सिक्स बराबर शून्य। तो यहाँ x square minus six x minus x plus six बराबर शून्य हो जाएगा। अब हम शुरू के दो टर्म में से जो कॉमन है वह कॉमन लेंगे तो x common है, ब्रैकेट में x minus six आ जाएगा और आखिरी के दो टर्म में हम माइनस वन कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में x minus one आ जाएगा। अब दोनों जगह ब्रैकेट में x minus six है तो x minus six को ही हम कॉमन ले लेंगे तो दूसरे ब्रैकेट में x minus one आ जाएगा, यानी हमारा आ गया x minus six और दूसरे ब्रैकेट में x minus one बराबर शून्य। अब क्या करेंगे हम, इसको इसके नीचे भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, x minus six बराबर शून्य हो जाएगा, जहाँ से x की वैल्यू सिक्स आ जाएगी। इसके अलावा अगर हम इसको शून्य के नीचे भेजते हैं तो x minus one बराबर शून्य हो जाएगा, तो x की वैल्यू वन आ जाएगी। तो यही आपके उत्तर हो जाएगा x बराबर वन कॉमा सिक्स। अगला प्रश्न है, पाँच पुस्तकों का मूल्य सात पुस्तकों के मूल्य से चौदह रुपये कम है, यानी अगर आप सात पुस्तकों के मूल्य में से चौदह पुस्तकों का मूल्य घटा देते हैं तो पाँच पुस्तकों का मूल्य आ जाएगा। अब इसको हल कर लीजिए, x जो है वह पुस्तक है तो यह इधर आएगा और सात एक्स में से पाँच एक्स घटेगा तो दो एक्स बचेगा और चौदह उधर जाएगा तो पॉजिटिव चौदह हो जाएगा। अब इधर दोनों अंश कट जाएंगे तो x बराबर सात रुपये आ जाएगा। यही आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। एक्स दोस्तों दिया हुआ प्रश्न संख्या आठ, ए प्लस ए वन बटे ए बराबर तीन है और आपको ए स्क्वायर प्लस वन बटे ए स्क्वायर निकालना है। तो दोस्तों यह जो दिया हुआ है इसके दोनों तरफ हम वर्ग कर देंगे तो क्या हो जाएगा, बाईं तरफ हो जाएगा A square plus B square plus two A B, two A और बी क्या है, ए वन बटे ए, तो यह दोनों आपस में कट जाएंगे और दाईं तरफ होगा थ्री थ्री जा नाइन और बाईं तरफ हमारा टू जो बच गया है इसको हम दाईं तरफ भेज देंगे तो नौ में से दो घट जाएगा और ए स्क्वायर प्लस एक बटे ए स्क्वायर बराबर सात आ जाएगा और यही आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। एक बगीचे में 2025 पौधे लगे हैं, प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पौधे लगे हैं जितने बगीचे में कुल पंक्तियां हैं। दोस्तों कहने का मतलब यह है कि अगर दो पंक्ति हैं तो दो पौधे हैं, यानी यह कितने हुए चार। तो हम निकालने के लिए क्या करेंगे, इसका रूट कर देंगे तो दो आ जाएगा। इसी प्रकार जो प्रश्न में 2025 दिया है इसको आपको सिंपली रूट कर देना है तो आपका 45 आ जाएगा। कुल प्रत्येक पंक्ति में कुल कितने पौधे लगे हैं तो 45 पौधे लगे हैं। एक पुस्तक का मूल्य इतना है और आपको इतनी पुस्तकों का मूल्य ज्ञात करना है। जैसे कि एक पुस्तक का मूल्य दो रुपये है और तीन पुस्तकों का ज्ञात करना है तो हम गुणा कर देते हैं। इसी प्रकार इन दोनों को आपस में गुणा कर देंगे तो इसका जो पहला टर्म है इसके पहले टर्म के साथ गुणा होगा तो पाँच दूनी दस और एक्स स्क्वायर और एक्स का गुणा होगा तो एक्स की घात तीन। इसी प्रकार इसका इसके साथ अब होगा तो पाँचवा पच्चीस एक्स स्क्वायर, अब टू एक्स का होगा इसके साथ तो फोर एक्स स्क्वायर और टू एक्स का फाइव के साथ होगा तो टेन एक्स, इसी प्रकार वन का टू एक्स के साथ होगा तो टू एक्स और वन का फाइव के साथ होगा तो फाइव। अब जो समान है उनको हम जोड़ लेंगे तो टेन एक्स क्यूब प्लस पच्चीस प्लस चार यानी उनतीस एक्स स्क्वायर प्लस दस प्लस दो यानी बारह एक्स प्लस फाइव जो होगा यही आपका उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न है माइनस एक बटे दो और तथा पाँच बटे चार का के मध्य दो दूरस्थ समदूरस्थ संख्याएँ ज्ञात करनी है। तो दोस्तों सम दूरस्थ संख्याएँ यानी परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या ज्ञात करने का क्या तरीका होता है, दो संख्याओं के बीच असंख्य परिमेय संख्याएँ होती है और निकालने का तरीका भी मैंने बताया था कि जो संख्या दी हुई है इनको आप जोड़ के दो से भाग कर दीजिए। तो इनको जोड़ेंगे तो एलसीएम क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा और ऊपर क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा दोस्तों दो का एलसीएम, एलसीएम आ जाएगा दोस्तों चार, एलसीएम चार आएगा, दो से चार कैसे हुआ यानी दो से गुणा हुआ तो ऊपर भी माइनस दो हो जाएगा और इसका चार था और एलसीएम भी चार आया यानी यह फाइव ही रहेगा, इसके अलावा बटे में दो रहेगा जो इसके साथ जाके गुणा हो जाएगा तो चार दूनी आठ हो जाएगा और ऊपर क्या हो जाएगा तीन, यानी आपकी एक दूरस्थ समदूरस्थ संख्या आ गई तीन बटे आठ। अब तीन बटे आठ को आप चाहें तो पहली संख्या के साथ या फिर चाहें तो दूसरी संख्या के साथ पुनः इसी प्रक्रिया से एक और दूरस्थ संख्या निकाल सकते हैं। तो तीन बटे आठ को हम पाँच बटे चार के साथ निकालते हैं तो इन दोनों को भी जोड़ के दो से भाग कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एलसीएम यहाँ आएगा आठ, आठ था आठ ही एलसीएम आया तो ऊपर तीन ही रहेगा, चार था आठ हो गया तो ऊपर भी दो से गुणा होगा और दस हो जाएगा और बटे में दो है जो आठ के साथ गुणा हो जाएगा तो आठ दूनी सोलह और ऊपर दस प्लस तीन यानी तेरह, तो इसके दो दूरस्थ समदूरस्थ संख्याएँ आ गई तीन बटे आठ और तेरह बटे सोलह। अब हम देखते हैं लघी लघु उत्तरीय प्रश्न। दोस्तों इसमें आपको गुणनखंड करना है तो जो भी आपको कॉमन दिख रहा है उसे कॉमन ले लीजिए। तो एक्स वाई दोनों में है तो एक्स वाई कॉमन लेंगे तो x cube minus y cube बचेगा, जो फॉर्मूला है a cube minus b cube का। तो क्या हो जाएगा, ए माइनस बी यानी एक्स माइनस वाई और इसके अलावा a square plus a b plus b square यानी x square plus x y plus y square, यही आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक वर्गाकार मैदान की एक भुजा 28 मीटर लंबी है, यानी आप वर्गाकार एक मैदान देख लीजिए, इसकी जो यह भुजा है वह 28 मीटर लंबी है। यदि मैदान के अंदर चारों ओर दो दो मीटर, यानी चारों ओर चाहिए आपको, इस दिशा में भी, इस दिशा में भी, इस दिशा में भी दो दो मीटर चौड़ा रास्ता पैदल चलने के वालों के लिए छोड़ा जाए तो शेष मैदान का क्षेत्रफल निकालिए, यानी इस मैदान का आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो यानी इधर से आपने दो छोड़ दिया, इधर से भी दो छोड़ दिया, तो यह कितना बचा है, यहाँ से यहाँ तक आपने दो दो चार छोड़ दिया तो चौबीस बचा, ठीक है। इसी प्रकार इधर भी आपका चौबीस बचा, यानी यह जो अंदर वर्ग बन रहा है वह चौबीस भुजा का बन रहा है और वर्ग के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है भुजा स्क्वायर, और भुजा कितनी है? चौबीस, तो चौबीस का स्क्वायर कर देंगे तो पाँच सौ छिहत्तर आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसकी यूनिट आ जाएगी आपकी सेंट सेंटीमीटर में दिया हुआ है, कहाँ है? मीटर में दिया हुआ है, तो मीटर स्क्वायर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप क्रमशः चालीस और पचास सेंटीमीटर हैं, पहले और दूसरे त्रिभुजों का क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों दो समरूप त्रिभुज के परिमाप का अनुपात और उनके संगत भुजाओं का अनुपात जो होता है वह बराबर होता है। तो यहाँ से हमें यह पता चलता है कि क्षेत्रफल का जो अनुपात आएगा वह संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर आएगा, और दोनों जो परिमाप होते हैं और भुजाएँ संगत भुजाएँ होती हैं वह बराबर होती हैं, तो हम इसी ब्रैकेट में उसको रख देंगे और उसका वर्ग कर देंगे तो क्षेत्रफल आ जाएगा। तो शून्य से शून्य कट जाएगा, ब्रैकेट में हमारा चार बटे पाँच बचेगा, जिसका वर्ग हो जाएगा सोलह बटे पच्चीस, और यही आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है छः सौ इकहत्तर, छः सौ इकहत्तर, सात सौ इक्यासी और एक हज़ार चार सौ इकतालीस का मस ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आप इस प्रकार अपने रफ वर्क में फैक्टर कर लीजिएगा, इस या फिर इसको आप भाग विधि से भी कर सकते हैं। तो छः सौ इकहत्तर के फैक्टर आएंगे ग्यारह गुणे इकसठ, सात सौ इक्यासी का आएगा ग्यारह गुणे इकहत्तर और एक हज़ार चार सौ इकतालीस का आएगा ग्यारह गुणे एक सौ इकतीस, जिसमें से आपका जो कॉमन है वो ग्यारह है, तो यही आपका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या मसा हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पन सोलह, चार ग्यारह सोलह पंद्रह बारह पाँच सात नौ दस का माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों माध्यिका किस प्रकार ज्ञात करते हैं, जो दिया हुआ है इसको पहले आप किसी ऑर्डर में करिए, तो हम इसको आरोही में कर देते हैं। तो चार पाँच सात नौ दस ग्यारह बारह पंद्रह सोलह हो जाएगा। यह कितनी संख्याएं हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हैं। तो जब नौ होती हैं तो माध्य माध्यिका निकालने का तरीका होता है एन प्लस वन बटे में टू वा पद, यानी जो इसको हल करने पे आएगा वही वाला पद उत्तर होगा। तो कितने हैं, एन मतलब कितने हैं, तो नौ हैं, तो नौ प्लस एक बटे दो यानी नौ प्लस एक क्या हो जाएगा दस, दस बटे दो यानी पाँचवा टर्म, फिफ्थ टर्म यानी पांचवा पद। तो पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद और यह पांचवा पद, तो आपका उत्तर हो जाएगा दस। अगला प्रश्न है, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से पाँच सेंटीमीटर अधिक है, तो आप लंब क्या करेंगे, उसकी जो चौड़ाई है उसको चौड़ाई ही यानी बी मान लीजिए, तो लंबाई क्या हो जाएगी, उससे पाँच अधिक हो जाएगी, यानी अगर चौड़ाई बी है तो उसमें पाँच जुड़ जाएगा। और उसका परिमाप दिया हुआ है छब्बीस, तो आपको लंबाई ज्ञात करनी है। तो परिमाप का फॉर्मूला होता है परिमाप बराबर यानी छब्बीस बराबर two L plus B, two L plus B. तो आपका एल क्या है, बी प्लस फाइव है और बी क्या है, वह बी ही है। तो हम इसको हल कर लेंगे तो b plus b two b हो जाएगा और फाइव वैसे ही रहेगा। तो अब हम इसको बाहर वाले दो से गुणा करेंगे तो चार बी प्लस दस आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चार बी प्लस दस आ गया, जिसमें हम दस दूसरी तरफ भेजेंगे तो प्लस का है तो उधर जाके घट जाएगा, तो चार बी बराबर सोलह आ जाएगा। फिर यह चार जो बाईं तरफ गुणा हो रहा है दाईं तरफ जाएगा तो भाग होगा और सोलह को चार चार बार में काटेगा तो आपका ब्रेथ आ जाएगा चार। परंतु हमें ब्रेथ नहीं, चौड़ाई नहीं, लंबाई ज्ञात करना है। तो लंबाई होता है ब्रेथ प्लस पाँच, तो ब्रेथ है चार, चार प्लस पाँच कर देंगे तो नौ आपका उत्तर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, नौ सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित आंकड़ों के लिए पाँच का वर्ग अंतराल लेकर बारंबारता सारणी बनाइए। तो दोस्तों पाँच का वर्ग अंतराल लेना है तो आप चाहें तो एक से पाँच तक ले सकते हैं, या ऐसे एक से पाँच, फिर छः से दस ले सकते हैं, जिसमें एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पाँच संख्याएँ हैं, यहाँ भी छः सात आठ नौ दस, यहाँ भी पाँच संख्याएँ हैं, यानी वर्ग अंतराल पाँच का हो गया। जिससे इस प्रकार अगर आप लेते हैं तो गलतियाँ नहीं होंगी। इसके अलावा आप किस प्रकार से ले सकते हैं, शून्य से ले सकते हैं, शून्य से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस और इसके बाद चालीस से पैंतालीस और पैंतालीस से पचास। पचास तक इसलिए लिया क्योंकि बड़ी संख्या अड़तालीस है। ठीक है, इस प्रकार आपने ले लिया पैंतालीस से पचास। आप हर जगह देख सकते हैं कि वर्ग अंतराल पाँच का ही होना चाहिए, परंतु यहाँ जीरो से पाँच लिया है तो जीरो एक दो तीन चार पाँच छः संख्याएँ हो रही है। इसका मतलब हम जीरो से पाँच को छोड़ के बाकी संख्याएँ लेंगे, यानी चार दशमलव नौ तक हम पहले वर्ग अंतराल में ले सकते हैं, परंतु जब पाँच की बात आती है तो वो वह अगले वर्ग अंतराल में चला जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, जीरो से पाँच के बीच में कौन कौन सी हैं, दो और चार, यानी दो संख्याएँ हैं, तो फ्रीक्वेंसी यानी बारंबारता दो हो जाएगी। इसी प्रकार पाँच से दस में एक संख्या है आठ, दस से पंद्रह में है आपके दो संख्या है ग्यारह और चौदह, पंद्रह से बीस में है आपका सिर्फ एक, सोलह, और बीस से पच्चीस में आपका जो बीस है वह आ जाएगा यानी एक, और इसके अलावा पच्चीस से तीस में आपका पच्चीस और अट्ठाईस यानी दो आ जाएगा, और तीस से पैंतीस में आपका तीस केवल आएगा यानी एक संख्या। इसके अलावा पैंतीस से चालीस में कोई संख्या नहीं है, और चालीस से पैंतालीस में आपका सिंगल चालीस है तो एक होगा, और पैंतालीस से पचास में अड़तालीस है तो वहाँ भी एक होगा। इसके अलावा जो संख्याएँ दी हैं उनको आप जोड़ लीजिए तो कितनी हैं, बारह हैं, तो यह भी बारह आने चाहिए। तो दो प्लस दो प्लस दो यानी छः सात आठ नौ दस, ग्यारह, बारह, यानी जो आपने आंकड़े रखे हैं वह बिल्कुल सही है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका जो चैप्टर है या फिर जो आपका यह पेपर है वह पूरा कंप्लीट हो जाता है। आप नीचे कमेंट कर सकते हैं कि आपके कितने अंक प्राप्त हो रहे हैं। साथ ही साथ बाकी सिलेबस की वीडियो भी आप देख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर क्लिक करने के साथ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।